संदीप सिंह है कि नहीं? अगर संदीप सिंह मालिक बार में भी है तो मामला संदिग्ध है। फिर हमारा क्लाइंट कहाँ है उसमें?
जी बिल्कुल।
क्या है, लेकिन समर सिंह ऐसा नहीं है, वो ऐसा नहीं किया है। उस दिन वो आउट ऑफ स्टेशन
माँ के सारनाथ थाना सब केस छुपा रहा है, समर सिंह से मिला हुआ है, पैसा खाया ही है, मतलब क्या क्या ना जाने बहुत सारा ऐसा चीज वो बोल रहे।
है। आरोप तो किसी पे लगा सकता है, हम आप पे भी लगा दें, आप हमें लगा दें, लेकिन सिद्ध करना बहुत मुश्किल होता है। अब आरोप अगर वो लगा रही हैं तो सिद्ध करें कि उनका आरोप सही है, अभी तो उनका काम है।
नमस्कार, गंगा न्यूज में स्वागत है। आज हम एक बार फिर जुड़े हैं समर सिंह के वकील साहब के पास पहुंचे, जो कि डेट है, डेट था आज, और क्या कुछ चल रहा है वो सारे विषय पे हम बात करेंगे, क्योंकि आकांक्षा दुबे की माँ जो है कि लगातार बोल रही कि सारनाथ जो थाना है हमारी मदद नहीं कर रहा, एक का बयान दर्ज नहीं कर रहा है। उसके बाद किन्नर समाज आगे भी आए। मैं एक वीडियो में देखा था, चलाया भी था उस वीडियो को, उस सारे मैटर पे बात करूंगा कि समर सिंह को कब तक बेल मिलेगी। सबसे पहले स्वागत है सर गंगा न्यूज।
धन्यवाद।
सर ये बताइए कि समर सिंह के केस में क्या चल रहा है सर, आज डेट थी ना?
आज डेट थी, फिर 19 को पड़ी है बेल के लिए, बहस होगी 19 को बेल।
आ, आ, क्या लगता है कब तक बेल मिलेगी?
अब 19 लास्ट डेट है, 19 को बहस होगी, रिजल्ट आ जाएगा शाम तक।
तो अभी ये मतलब कि आपके अनुसार से क्या बेल मिल जाएगा समर सिंह को?
मिलना चाहिए, जरूर मिलना चाहिए।
जी, क्योंकि केस आप हैंडल कर रहे हैं तो आप क्या प्रक्रिया चल रही है उसमें, ये सब तो आपको मालूम चल रहा होगा, चाहे बहुत सारे ऐसे केस में आप हैंडल लगातार करते आए होंगे, इस तहत आपको पता चल जाएगा कि बेल मिलेगा कि नहीं मिलेगा, कि हाई कोर्ट जाना पड़ेगा।
देखिए, बेल देना जज का काम होता है, मेरा काम होता है पैरवी करना, बहस करना, अपनी बातों को अच्छी तरह न्यायालय में रखना।
जी।
और हम लोग पूरा प्रयास कर रहे हैं कि अपनी बात सही तरीके से सरकार के सामने रखा जाए।
जी बात बता दूं सर कि आकांक्षा दुबे की मां लगातार सारनाथ थाने पे इल्जाम लगा रही है कि हमारा एक सौ चौसठ का बयान दर्ज नहीं हो रहा है और कई आरोप, कई मामले जो कि लगा रहे हैं लगातार, तो इस पे आप क्या कहेंगे?
देखिए, एक सौ चौंसठ का बयान पीड़िता का होता है और पीड़िता तो मृतक हो चुकी हैं। एक सौ इकसठ का बयान हो चुका है इनका और एफआईआर करता ये खुद हैं। अगर आईओ को नहीं लगता होगा कि लेना जरूरी है, नहीं लिया होगा।
तो देख सकते हैं क्या कुछ कहा इन्होंने कि जरूरत नहीं है, लेकिन उनकी माँ जो है ना लगातार वो सारनाथ थाने पर केस को दबाने का, छुपाने का आरोप लगा रही है। इसमें और कई भी जो लोग हैं उसमें नाम दर्ज है, उनसे भी कहीं पूछताछ नहीं हो रही है। उस उस मामले को भी लगातार वो आवाज बन रही है, मीडिया में खबर ये चला रही है। लेकिन सर क्या लगता है और भी लोग जो हैं उन लोगों को थाना नहीं गिरफ्तार कर रही है। कई ऑडियो जो है वायरल हुआ है, उनकी माँ और थाने का जो ऑडियो वायरल हो रहा हो रहा है कि और लोग जो थे, संदीप सिंह थे, जो कि वीडियो में जाते समय नजर आ रहे हैं लेकिन आते समय नजर नहीं, वो सारे सबूत मांग रही है। उसके बाद मोबाइल में जो क्या कुछ निकला है वो भी अभी तक नहीं मिला है। जो जांच में मिला है, जो कि पेट में उसके खाना नहीं था और कोई लिक्विड टाइप के था, वो सारे मतलब कि बोल रही है कि अभी तक जांच में स्पष्ट नहीं कर पाई है थाना कि आखिर क्या मामला है। दर्शकों के बीच में खुलासा कीजिए।
देखिए, बिसरा रिपोर्ट की बात वो कर रही हैं, बिसरा रिपोर्ट जल्द आ जाएगी, उसमें लेट होता है लेकिन बिसरा रिपोर्ट आ जाएगी। पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ चुकी है जिसमें हैंगिंग का मामला था। और आरोप लगाना तो बहुत आसान है, आरोप तो किसी पे लगा सकता है, हम आप पे भी लगा दें, आप हमें लगा दें, लेकिन सिद्ध करना बहुत मुश्किल होता है। अब आरोप अगर वो लगा रही हैं तो सिद्ध करें कि उनका आरोप सही है, अभी तो उनका काम है, वो सिद्ध करें।
अभी किन्नर समाज भी आगे आया है, क्या कहेंगे?
अच्छा, आप हमें एक चीज़ बता दें, जो मामला न्यायालय में विचाराधीन है उस पर कोई टिप्पणी नहीं करता है और हमें नहीं लगता है कि कोई समाज आके इसमें कुछ कर पाएगा, क्योंकि ये ये काम अब न्यायालय में है और अब जो करना है वो न्यायालय करेगी।
अच्छा, थाने पे लगातार लोग मतलब आरोप पे आरोप लगाते जा रहे हैं, तो कहाँ तक सही है कहाँ तक गलत है सर? क्योंकि लगातार बोल रही उनकी माँ की सारनाथ थाना सब केस छुपा रहा है, समर सिंह से मिला हुआ है, पैसा खाया ही है, मतलब क्या क्या ना जाने बहुत सारा ऐसा चीज वो बोल रही है।
अब आपसे हमने बता दिया कि आरोप लगाना बहुत आसान है। अरे आपने एप्लीकेशन दिया, एफआईआर दर्ज हो गई, उसकी विवेचना हो रही है, पुलिस को जो आवश्यकता होगी वो करेगी, विवेचक करेगा। अब आराम, अब किसी के ऊपर तुरंत आरोप लगा देना ये समझ के परे है।
लेकिन और जैसे संदीप सिंह है, उनको पुलिस क्यों नहीं गिरफ्तार कर, कर पाई सर? क्योंकि वो भी छोड़ने वाला था, रहने वाला था होटल में, ये तो उनको तो अरेस्ट करना चाहिए था।
अब विवेचक उनको बुलाया था, पूछताछ किया था, हो सकता है कि पूछताछ में वो संदिग्ध न दिखे हों या अब पूछताछ में क्या निकले तो केस डायरी देखने पता चलेगा, लेकिन बुलाया तो वो गया था, अब पूछताछ में क्या निकल के आया सामने ये हम बता नहीं सकते।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। हम बात कर रहे थे समर सिंह को लेकर के, जो कि अभी डेट चल रहा है, और कब तक बेल मिलने वाली है वकील साहब ने साफ कर दिया है। मैं दर्शकों के बीच में क्या कुछ चल रहा है समर सिंह के केस में लगातार दिखाने का प्रयास कर रहा हूं। और अपना राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा कि इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं, समर सिंह के बारे में क्या सोचते हैं, आकांक्षा दुबे के बारे में क्या सोचते हैं, और उनकी माँ के बारे में क्या सोचते हैं, उनकी बातों के बारे में क्या सोचते हैं जो कि लगाती है। लास्ट में क्या कहेंगे जितने दर्शक है देख रहे हैं, जो कि इस केस में लगातार नजर बनाए हुए थे। अभी सर काफी मीडिया उससे पहले चल रही थी, लेकिन धीरे धीरे ये केस खत्म होते जा रहा है सर। हम हम लोग भी कम आ रहे हैं, अब धीरे धीरे ही आ रहे हैं सर।
देखिए, मेरा क्लाइंट बेगुनाह है, उसे फंसाया गया है, टारगेट किया गया है। अब किन द्वारा, किन लोगों द्वारा किया गया है, अब ये तो जांच का विषय है, बाद में पता चलेगा। लेकिन भाई मृतक तो मृतक हो ही गई हैं, वो पोस्टमार्टम रिपोर्ट में हैंगिंग आ ही गया है। अगर इनकी माँ आरोप लगा रही हैं तो ये सिद्ध करें, सिद्ध करें कि उन्होंने समर सिंह ने ही ये किया है, लेकिन समर सिंह ऐसा नहीं है, वो ऐसा नहीं किया है। उस दिन वो आउट ऑफ स्टेशन भी था, यहाँ पे था भी नहीं। और मालिक्यूल बार में ये जो फुटेज है उसमें ये डांस करती हुई दिख रही हैं, ड्रिंक करती हुई दिख रही हैं, वो फुटेज है सब। हमने अदालत से आग्रह किया है कि फुटेज को भी मंगा लिया जाए, बार के अंदर का भी, मालिक्यूल बार के अंदर का भी और होटल का भी, जिसमें स्पष्ट हो सके कि मालिक्यूल बार में इनके साथ कौन था और होटल में कौन था, क्योंकि न समर सिंह मालिक्यूल बार में थे न होटल में थे।
होटल में तो संदीप सिंह खुलेआम हो गया सर, वीडियो वायरल हो गया है कि सत्रह मिनट थे भी, लेकिन आने का तो था लेकिन जाने का नहीं था।
दोनों, दोनों फुटेज आपको न्यायालय में प्रस्तुत मिलेंगे। हम लोगों ने आग्रह किया है न्यायालय से कि वो फुटेज मंगा लें।
जी।
अब देखना है कि मालिक्यूल बार में संदीप सिंह है कि नहीं। अगर संदीप सिंह मालिक्यूल बार में भी है तो मामला संदिग्ध है, फिर हमारा क्लाइंट कहाँ है उसमें।
जी बिल्कुल सही बात।
हम्म।
चलिए अपना राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा कि क्या इस वीडियो के बारे में सोचते हैं। मैं कैमरामैन सहयोगी के साथ संजय कुमार, बनारस, यूपी।